Hello friends, welcome back to my channel. और आज मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ कुछ टिप्स और ट्रिक्स। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। सो फ्रेंड्स, आप सभी को पता है कि जो धनिया है वो हम खाने में डालते हैं तो ये खाने की खुशबू तो बढ़ाता ही है और इससे जो खाने में स्वाद है वो भी बहुत अच्छा आता है। सो फ्रेंड्स, जो सितंबर, अक्टूबर और नवंबर तीन महीने होते हैं ना, इन तीन महीनों में धनिया की कोस्ट भी बढ़ जाती है और इन महीनों में धनिया भी ख़राब होना शुरू हो जाता है। तो इसको कैसे हम स्टोर करें, तो ये आप देख रहे हैं ना धनिया, यहाँ पर आपको धनिया को साफ़ करना है। इस तरह से आपको गली सड़ी जो भी पत्तियाँ दिखती है वो आप इसमें से हटा देंगे। साथ में जो भी डैमेज पत्ती आपको दिखती है ना वो भी हटा देंगे। जिस भी पत्ती पे आपको लगता है कि उसका डंठल साइड से टूटा हुआ है या फिर वो थोड़ा सा मुड़ा हुआ है, उसको भी आप यहाँ से हटा दें। तो इसी तरह से हम सारे के सारे धनिए को साफ़ कर लेंगे। तो यहाँ पे धनिया हमने देखो इस तरह से ही साफ़ करना है। आप देख रहे हैं ना कि मैंने एक भी डैमेज पत्ती नहीं ली है और कोई भी मेरा जो स्टेम है यानी कि तना है वो टूटा हुआ नहीं है। तो इसी तरह से आपको सारा धनिया साफ़ कर लेना है। आपको समझ आ गया है ना कि आपको पत्ती डैमेज नहीं चाहिए और आपको इसकी जो स्टेम है यानी कि जो ये पूरा आपको पाइप सा दिख रहा है ना, ये वाला आपको बिल्कुल भी डैमेज नहीं चाहिए। तो देखिए हमने धनिया जो है वो पूरा साफ़ कर लिया है। सारे धनिया को इस तरह से इकट्ठा कर लेंगे। इस तरह से जड़ की साइड से हम सारा धनिया ऐसे इकट्ठा कर लेंगे। देखिए एक बंच सा हम बना लेंगे। अब इसे हल्के हाथ से क्या करेंगे ना, पानी में धो लेंगे। तो यहाँ पे ये गंदे वाला धनिया मैंने सारा का सारा हटा दिया था। देख रहे हैं ना कितना सारा धनिया निकला है गंदा वाला, तो इसको हटा देंगे। यहाँ पे हम करी पत्ते को भी इसी तरह से स्टोर करेंगे। आप करी पत्ते को भी स्टोर करके रख सकते हैं और आपको करी पत्ता भी एकदम फ्रेश खाने को मिलेगा। जब आपको ज़रूरत होगी तो थोड़ा सा करी पत्ता निकालिए और इसी तरह से फ्रेश फ्रेश आपको पत्ते दिखाई देंगे करी पत्ते के। तो चलो ये पानी मैंने ले लिया था एक पतीले में। तो इस तरह से धनिए की पहले हम जड़ को साफ़ करेंगे। अगर जड़ में कोई गला सड़ा सा पार्ट रह गया है तो उसे अच्छे से क्लीन करके अलग कर देंगे। सो फ्रेंड्स, एक बात का ध्यान रखिएगा, कुछ लोग क्या करते हैं ना कि जड़ को धनिए से अलग हटा के ही स्टोर करते हैं, तो ऐसा बिल्कुल भी ना करें। इसके साथ जड़ आपको लेनी ही है। धनिया हमने यहाँ पर साफ़ कर दिया था। अब धनिए को हम हल्के हाथ से साफ़ कर लेंगे, पोंछ लेंगे इसको। यहाँ पर मैंने क्या किया है, एक कपड़ा लिया है और इस कपड़े के ऊपर धनिए को रख दिया है और इसे हल्के हाथ से, देखो टिश्यू पेपर पे बिल्कुल हल्के हाथ से इसे टैप टैप करते हुए सारा पानी इस पे टिश्यू पेपर पे ले लेंगे। तो ये देखिए सारा का सारा पानी जो है ना टिश्यू पेपर पे आ गया था धनिए का।
धनिया हमारा बहुत अच्छे से साफ़ हो गया था। अब चाहें तो आप इसे 10 मिनट के लिए पंखे के नीचे रख सकते हैं, जिससे एक्स्ट्रा जो पानी होगा ना धनिया के ऊपर वो सारा का सारा उड़ जाएगा। या फिर चाहें तो आप सीधे इसे स्टोर करके रख सकते हैं। तो आपको करना क्या है, इस धनिए को पूरा इस तरह से पानी इसका सोखने के बाद आपको इसे अच्छे से एक पेपर में लपेटना है। तो पेपर में भी हमें लपेटने के लिए इसको इस तरह से कुछ रूल्स फॉलो करने पड़ेंगे। यहाँ पर मैंने एक पेपर लिया है। अब पेपर के ऊपर हम बिछाएंगे कुछ टिश्यू पेपर। तो यहाँ पर मेरे पास टिश्यू पेपर ख़त्म हो गए तो, तो मैं यहाँ पर ले रही हूँ इस तरह से रोल वाले जो पेपर होते हैं ना टिश्यू पेपर, वो ही मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ। तो यहाँ पर थोड़ा सा टिश्यू पेपर मैंने बिछाया है और उसी के ऊपर लगाएंगे धनिए की लेयर। तो आधा आधा लेयर हम इस तरह से बिछा देंगे, जिससे क्या होगा ना कि जब भी पानी धनिए के अंदर जाएगा, जब भी हमारा धनिया थोड़ा सा मॉइस्चर होगा, तब ये सारा का सारा पानी सोख कर लेगा हमारा टिश्यू पेपर। तो ये देखिए इस तरह से हम इसे ऊपर की तरफ से ऐसे हल्के हाथ से बंद करेंगे और नीचे से इस तरह से टाइट बुके टाइप से इसे बना लेंगे। तो दोनों साइड से बंद करने के बाद हम एक जार लेंगे इस तरह से और अपने धनिए को इस तरह से इसमें स्टोर कर देंगे। कैप को टाइटली बंद कर देंगे। तो आपको ध्यान रखना है कि जो भी एयर टाइट डब्बा है उसमें ही आपको धनिया रखना है। यहाँ देखिए अगर आपके पास कोई डब्बा नहीं है तो इस तरह से एक बोतल लेंगे। ये फ्रूटी वाली बोतल है, या तो फ्रूटी वाली या माजा वाली, आप कोई भी बोतल ले सकते हैं या बिस्लेरी की बोतल भी यहाँ पर ले सकते हैं। सो बोतल को इस तरह से काटेंगे। काटने के बाद इसका टॉप का पार्ट अलग कर देंगे और बॉटम का पार्ट अलग कर देंगे। इसको अच्छे से टिश्यू पेपर की हेल्प से सुखा लेंगे, पूछ लेंगे अंदर से, इसमें कोई जम्स वगैरह ना बने, इसलिए हम इसे अच्छे से पहले पानी से क्लीन करेंगे। अब ये देखिए मेरे जो करी पत्ते थे ना, उनको भी मैंने धो लिया था, धो के सुखा लिया था, अच्छे से पूछ लिया था। तो ये देखिए पानी उसका उड़ गया है करी पत्ते का। अब इसी तरह से बंडल बनाएंगे और बॉटल में रख देंगे। तो ये करी पत्ते ना तकरीबन पंद्रह से बीस दिन चल जाते हैं। इसी तरह से बीच बीच में आप खोल के देख लीजिएगा तो आपको फ्रेश करी पत्ते आपको रोज़ देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर एक छोटी सी बॉटल थी, तो जो आपके घर में कभी-कभी हरी मिर्च आ जाती है ना, तो हरी मिर्च को भी आप इस बॉटल में स्टोर करके रख सकते हैं। चाहे तो आपके पास थोड़ी बहुत फलियां बच जाती है कई बार, तो इस तरह से फलियों को भी आप डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने ली हैं कुछ फलियाँ, इतनी सी मेरी फलियाँ बच गई थी, क्योंकि कई बार मिक्स वेज बनाते हैं ना तो उसमें ये फलियाँ बहुत काम आती है, या सांभर में भी आप डाल सकते हैं। तो ये देखिए फलियाँ मैंने इस तरह से डाल दी है और ये देखिए इसको बंद कर दिया है। तो यहाँ पर जो बोतल थोड़ी सी छोटी रह गई थी, मेरे पास एक्स्ट्रा बोतल और नहीं थी। तो यहाँ पर देखिए आपको क्या करना है, एक टेप लेनी है और टेप लेके इस तरह से हल्का सा उसे बंद करके रख देंगे। तो ये जो फली है ना आपको दस से पंद्रह दिन तक आराम से देखने को मिल जाएगी फ्रेश। इसी तरह से आपको करना क्या है, बस टेप हटानी है और निकाल देना है इसको और बना लेनी है सब्जी। तो ये देखिए मेरा थर्ड डे है, तो थर्ड डे पे मैं अपने धनिया को चेक कर रही हूँ कि धनिया कैसा है। तो ये देखिए मैं बताती हूँ आपको, ये देखिए थर्ड डे पे भी धनिया कितना फ्रेश है। और यहाँ पर देख रहे हैं ना आप साइड में पानी, तो ये पानी भी इसमें इस तरह से बना रहता है और फ्रीज़ में ये बिल्कुल फ्रेश आपको दिखाई देगा कि कितनी ग्रीन ग्रीन पत्तियां हमारे धनिया की यहाँ पर दिखाई दे रही है।
सो फ्रेंड्स, यहाँ पर धनिए को लंबे समय तक चलाने के लिए आपको कुछ टिप्स भी फॉलो करनी पड़ेगी। तो यहाँ पर धनिया जब भी आप यूज़ कर रहे हैं, जब भी आप इस पैकेट को खोल रहे हैं, तो इस तरह से कोई भी पार्ट आपको डैमेज दिखता है तो वो पार्ट सबसे पहले निकाल लें। देखिए, इस तरह से आप धनिए को साफ़ कर दीजिए फिर से, और फिर से इसे वापस इसी तरह से रख दीजिए। अब देखिए, आपको टिश्यू पेपर हर तीसरे दिन चेंज करना है। तो यहाँ पर थर्ड डे हो गया था, मैंने जैसे आपको बताया है, तो आज मैं इसका टिश्यू पेपर चेंज कर रही हूँ। एक टिश्यू पेपर आपको इसका चेंज करना है। आपको लगता है कि न्यूज़पेपर आपका ज़्यादा ही गीला हो गया है क्योंकि इसमें मॉइस्चर होता है, अगर आपको लगता है कि गीला हो गया है तो आप न्यूज़पेपर को भी हटा दें। तो इन टिप्स का अगर आप ध्यान रखेंगे तो आपका धनिया पंद्रह दिनों तक ख़राब नहीं होगा। सो फ्रेंड्स, जब भी मैं मार्केट से धनिया लाती हूँ तो मेरा धनिया बहुत लंबे समय तक चलता है और ये धनिया बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता। हर बार जब भी मैं इस पैकेट को खोलती हूँ तो इन टिप्स को फॉलो करती हूँ। हर बार अपने धनिए में से ख़राब पत्तियाँ निकाल लेती हूँ। तो धनिया मेरा बहुत ही अच्छा और ग्रीन ग्रीन मुझे रेगुलर मिलता है, लगता है जैसे कि अभी ही मैं फ्रेश फ्रेश ख़रीद के लाई हूँ। सो फ्रेंड्स, यकीन मानिए इसकी खुशबू में भी कोई कमी नहीं आती और धनिया भी हमारा एकदम क्रंची और फ्रेश दिखता है। सो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये मेहनत थोड़ी सी भी पसंद आई है तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए इसी तरह से टिप्स लेकर आती रहूँगी जो कि आपके लिए हेल्पफुल होती हैं।